नमस्कार दोस्तों, तो मैंने आपको यहाँ तक की डिज़ाइन बनाकर बता दी है। अब इससे आगे की डिज़ाइन है उसको इस वीडियो में बनाकर बताएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। तो हम आगे की जो रस्सी है वो चलाएंगे। तो उसमें हम सबसे पहले शुरुआत में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे सेंटर में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाएंगे और पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट में पांच रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी में हम डबल आंटी लगाएंगे और इस गुंडी को लगाने के बाद में हम दूसरी वाली जो गुंडी है उसको भी लगा लेंगे। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि जब भी मैं इसके आगे की वीडियो बनाकर अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप उसको देखकर आसानी से चारपाई बनना सीख सकें और नई नई डिज़ाइन के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। तो अब ये गुंडी लगाने के बाद में इस रस्सी को हम थोड़ा पास में चिपका लेंगे इस प्रकार से। फिर हम आगे किस प्रकार से बनाते हैं, तो अब शुरुआत से एक रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर आगे पांच रस्सी दबाएंगे, फिर चार रस्सी उठाकर दो रस्सी दबाएंगे और यहाँ पे तीन रस्सी उठाकर दो रस्सी दबाएंगे, फिर आगे से चार रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, उसके बाद आगे से चार रस्सी उठाकर दो रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर दो रस्सी दबाएंगे, उसके बाद में चार रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे और लास्ट की जो एक रस्सी है इसको उठाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में जो आगे की डिजाइन है वो किस प्रकार से बनाई जाएगी उसके बारे में बात करेंगे। तो ये दोनों गुंडी लगा लेंगे इस प्रकार से। तो ये जो चैन है, ये जो गुंडी लगाने का जो प्रोसेस है वो सेम है।
आप इस प्रकार से इसको लगा लेंगे और फिर ये रस्सी है इसको थोड़ा पास में करके आगे की रस्सी चलाएंगे। तो अब शुरुआत से दो रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर सेंटर से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और पांच रस्सी दबाकर यहाँ पे तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर दो रस्सी उठाएंगे और उसके बाद ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे इस प्रकार से, और फिर ये रस्सी इसको दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम लगा लेंगे इस प्रकार से। अब इस गुंडी को लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा टाइट कर लेंगे और रस्सी को पास में चिपका लेंगे। अब आगे की रस्सी के बारे में बात करेंगे तो शुरुआत से तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर आगे से तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे और उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाएंगे, फिर छह रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर छह रस्सी उठाएंगे। अब चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट में ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसे थोड़ा टाइट कर देंगे और अब ये जो दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो अब इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा टाइट कर लेंगे और ये जो रस्सी हमारी बीच की इसको हम थोड़ा पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। तो अब शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठाएंगे, सात रस्सी उठाने के बाद में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे भी पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठाएंगे और अब पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट की एक रस्सी इसको दबाकर ये जो गुंडी है हमारी इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। इसको लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा टाइट कर लेंगे और ये रस्सी है इसको थोड़ा पास में चिपका लेंगे इस प्रकार से। अब हम शुरुआत से दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठाएंगे और सात रस्सी उठाने के बाद में आगे की जो ये पांच रस्सी है यहाँ पे आप देखिए ये जो पांच रस्सी है इसको हमें दबाना है यहाँ पे और उसके बाद तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे और सेंटर से एक रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे। अब यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठानी है और पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और लास्ट की जो दो रस्सी इसको दबाकर ये जो गुंडी है इसको हमें इस प्रकार से लगा लेनी है। तो अब इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर लेना है और दूसरी साइड पे खींच कर ये दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हमें इस प्रकार से लगा लेना है। तो आप बीच में सेंटर में देख सकते हैं ये जो हमारा फूल था वो पूरा बन कर तैयार हो रहा है इस प्रकार से और लगभग इतना बन भी चुका है। तो अभी रस्सी को पास में चिपकाने के बाद में आगे की रस्सी के बारे में बात करूंगा। तो हम शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर छः रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और तीन रस्सी उठाने के बाद में यहाँ पे आप ध्यान रखिए यहाँ पे हमें नौ रस्सी दबानी है, नौ रस्सी, नौ रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, उसके बाद में यहाँ पे चार रस्सी दबाकर छः रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और लास्ट की जो तीन रस्सी है इसको दबाकर ये जो गुंडी है इसको हमें इस प्रकार से लगा लेना है इस तरीके से।
अब इसको लगाने के बाद में इसको हम थोड़ा यहाँ पे कस कर गांठ लगा लेंगे और फिर दूसरी साइड में जो खींच कर ये जो सांकली है ये भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। यहाँ पे हम डबल आंटी लगाएंगे ताकि बीच में थोड़ी बहुत पाइप दिख रही है वो ना दिखाई दे और हमारी जो पाइप के ऊपर जो रस्सी है वो टाइट बनी रहे और दिखने में भी अच्छी दिखेगी। अब इस रस्सी को हम थोड़ा पास में कर देंगे इस प्रकार से। फिर आगे की बात करेंगे तो अब शुरुआत से दो रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, सॉरी पांच रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे सात रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और लास्ट की जो दो रस्सी इसको दबाकर ये जो गुंडी है हमारी इसको इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी को लगाने के बाद में अब इसको दूसरी साइड में खींच लेंगे इस प्रकार से और फिर ये जो दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हमें इस प्रकार से लगा लेना है इस तरीके से। अब इसको लगाने के बाद में इस रस्सी को हम थोड़ा टाइट कर लेंगे इस प्रकार से और ये जो रस्सी है इसको हम थोड़ा पास में चिपका लेंगे इस तरीके से। अब हम शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, यहाँ पे दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे दो रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर सॉरी पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे भी पांच रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर दो रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर आगे भी हमें पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाना है, उसके बाद में एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाना है, फिर जो लास्ट की एक रस्सी है इसको दबाकर ये जो गुंडी है हमारी इसको इस प्रकार से लगा लेना है। इसको लगाने के बाद में इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे इस तरीके से और रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी को लगाने के बाद में अब ये जो रस्सी है इसको हम थोड़ा पास में चिपका लेंगे इस तरीके से और बाद में आगे बन के बनाएंगे। तो अब शुरुआत से हमें क्या करना है कि शुरुआत से तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, उसके बाद में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है यहाँ पे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है।
फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। अब यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है यहाँ पे। और तीन रस्सी उठाने के बाद में तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। तब इस गुंडी को लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा टाइट कर लेंगे और रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो हमारी गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इसको लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा टाइट कर लेंगे इस तरीके से। अब हम इसको आगे बनकर बताएंगे। तो अब शुरुआत से दो रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबानी है और छह रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर सेंटर में एक रस्सी दबानी है, उसके बाद में आगे से तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर छह रस्सी उठाकर चार रस्सी दबानी है, उसके बाद में पांच रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, उसके बाद में तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है और लास्ट की ये जो दो रस्सी है इसको उठाकर ये जो गुंडी है हमारी इसको हम इस प्रकार से लगा लेना है। तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा टाइट कर लेंगे और फिर ये रस्सी है इसको दूसरी साइड में खींचकर इस साइड की जो गुंडी है इसको भी हम लगा लेंगे इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में इस रस्सी को थोड़ा पास में चिपकाएंगे इस प्रकार से। और अब शुरुआत से एक रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर छह रस्सी दबाएंगे, फिर सात रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर पाँच तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे और लास्ट की पांच रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे। इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में अब इसको थोड़ा टाइट कर लेंगे और इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर इस साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। अब इसको लगाने के बाद में इसको भी हम थोड़ा पास में चिपका लेंगे। फिर आगे अब हम शुरुआत से पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर सात रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे और लास्ट की जो पांच रस्सी इसको दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। इस गुंडी को लगाने के बाद में अब इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे इस तरीके से। अब इसको लगाने के बाद में रस्सी को थोड़ा पास में कर देंगे और अब शुरुआत से पाँच चार रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठाएंगे, उसके बाद में यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर चार रस्सी उठाएंगे, फिर चार रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठाएंगे, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर सेंटर से एक रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी, सॉरी यहाँ पे क्या करना है, पांच रस्सी उठानी है, पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबाकर छः रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और लास्ट की चार रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेना है। तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको थोड़ा पास में कर देंगे और फिर इस रस्सी को दूसरी साइड में खींचकर दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। तो इस गुंडी को इस प्रकार से लगाने के बाद में इसको भी थोड़ा टाइट कर देंगे और रस्सी को पास में चिपका लेंगे इस तरीके से। अब शुरुआत से तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, उसके बाद में पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे नौ रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और लास्ट की तीन रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेना है इस तरीके से। अब इस गुंडी को लगाने के बाद में रस्सी को दूसरी साइड में खींच लें और फिर दूसरी साइड की जो गुंडी है इसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे।
अब रस्सी को पास में चिपका लेंगे और फिर आगे बनकर बताएंगे। तो शुरुआत से दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर दो रस्सी दबाकर चार रस्सी उठानी है, फिर सात रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर दो रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है। सॉरी, यहाँ पे पांच रस्सी उठानी है। पांच रस्सी उठाने के बाद में पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और लास्ट की दो रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हमें इस प्रकार से लगा लेना है, इस तरीके से। इस कुंडी को लगाने के बाद में इसको दूसरी साइड में खींच लेंगे और अब इस साइड की जो गुंडी है इसको भी हम लगा लेंगे इस तरीके से। अब इस रस्सी को हम थोड़ा पास में चिपका लेंगे इस प्रकार से। अब आगे शुरुआत से एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर पांच रस्सी उठानी है, फिर तीन रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर आगे तीन रस्सी उठानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर एक रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है, फिर पांच रस्सी दबाकर तीन रस्सी उठानी है और लास्ट की एक रस्सी दबाकर ये जो गुंडी है इसको हम इस प्रकार से लगा लेना है इस तरीके से। इसको लगाने के बाद में रस्सी को हम दूसरी साइड खींच लेंगे और दूसरी साइड की जो गुंडी है उसको भी हम इस प्रकार से लगा लेंगे। अब इस रस्सी को पास में चिपकाने के बाद में आगे किस प्रकार से बनाएंगे वो भी आप देखिएगा। तो अब शुरुआत से तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबाएंगे, फिर पांच रस्सी उठाकर चार रस्सी दबानी है, फिर छः रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर छः रस्सी उठाकर चार रस्सी दबानी है, फिर यहाँ पे पांच रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर पांच रस्सी दबानी है, उसके बाद में तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर तीन रस्सी उठाकर तीन रस्सी दबानी है, फिर लास्ट की तीन रस्सी उठाकर ये जो गुंडी है इसको हमें इस प्रकार से लगा लेना है। तो आज की इस वीडियो के अंदर आपको यहाँ तक की डिज़ाइन बनाकर बताऊंगा, आगे की डिज़ाइन में नेक्स्ट पार्ट में बनाऊंगा। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें। और अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपके उसके अंदर कोई सवाल है, कुछ जानना चाह रहे हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।